क्या बताओं कापी दिन हो गए अभी तेक एकसी लिटर वह पस नहीं हो जा चलू एक जार करते हूं सैद आही जाए कंडी तुम हमें तुम झिंदा हो नहीं तुम अंधे हो नहीं मैं तो पहचान नहीं पाया कंडी तुमने पचान हां मुझे तुमने पहचान लिया इतना ही काफी है मैं तुम्हारा प्यार मुझे दुबारा यहां खीज कर लाया है हाँ कामनी तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है तुम अपने खास मक्तद बताओ कि मैं इसलिए आया है कुछ मजबूरिया इसी होती है जो इंसान को मजबूर कर देखती है वो श्रकमल में किसी की जिन्दकी मौत का सवाल था उसलिए मुझे मजबूरन जाना पड़ा तुम्हारा काम हो गया लेकिन अभी तुम्हारा तो काम नहीं हुआ कामनी मुझे भी सवास करो कामनी मेरा जव तुम्हारा काम हो गया हमारत काम हो गया तु फिर दुबारा यहां क्यों आया हो यह तुम्हारा प्यार खींच कर लाया है मुझे तुम्हारा कोई दूसरा मकसद होगा हां मकसद है कामना बताओ और वह मकसद सिर्फ तुम पूरा कर सकती हो और तुम्हारे सिवा कोई नहीं पूरा कर सकता है वो कौन सा मक्सद है मक्सद यह है मुझे महारानी माय देपी छड़ी और अंगूठी चाहिए और और उस शरोवर से थोड़ा से जल चाहिए इसका मतलब ये भी कोई चाल है जाल नहीं इसमें भी किसी जिंदकी के और माउथ का सवाल है ठीक है मैं तुम्हें चड़ी और अंगूठी दूँगी मुझे मुझे मुश्वात था कामनी मेरा काम जरूर करेगी हाँ आओ मेरे साथ कहाँ पर मेरे घर पर कुटो तुम्हारे घर पर रहती है हाँ कामनी तुम घुष्चा हो ने एक बार हादो तुम्हें अंगूठी और छड़ी चाहिए मैं तुम्हें चड़ी और अंगूठी दूँगी ये समय महाराणी माया देवी के अस्रान करने का समय हो चुका है चलिए आओ एक्सिलेटर अब बन गया काम अब कामनी द्वारा वो छड़ी और वांगूठी हांसिल हो जाएगी और रह गई जल की बात तो जल वो खड़ाओं और शाल द्वारा हम प्राप्ट करेंगे चलते हैं अरे महारा निमाया तेरा जो पलड़ दूगा साया आ रहा ह मैं चलू क्योंकि यह हमारी महारानी माया देवी के असनान करने के समय हो जाए और मैं चलकर पूजा की समागरिये का तुरकर लिते हैं क्यूंकि आज महारानी जी को काफी समय हो जो और अभी तक असनान करके वापस नहीं है मुझे लग रहा है मेरा इंतिजार कर रही है क्यूए मेरे बगार अश्नान नहीं जाती है इसलिए सोच रह yolगी कि जब तक मंत्री कामनी नहीं आएगी मैं अश्नान करने नहीं जाओगी ये मुझे चलना चाहिए और महारानी के पास देना चाहिए इतना शमय हो गया है मेरे अशनान करने का समय हो गया है मंतरी काम नहीं अभी मेरी समगी पूजा की कुछी कट्था ने किया जौड success मेरे नहाने का समाने ही कट्था ने किया आने दो उसकी लंबी खबर लेती हो भी कियो कहा गुमती रहती है अरे वही तो मैं सोच रही हूँ कि मेरे असनान करने का टाइम हो गया है असनान करने के बाद तुरंत मैं पूजा करती हूँ और इतना समय हो गया तू क्या कर रही थी अरे महांजी में वही तो थाल आपकी सजा रही थी पूजा वाली थाल सजा रही थी अच्छा तो ठीक ये ले ये मेरी तिलसमी कटार और ये जादूई छड़ी पकड़ी से और ये ले अंगुठी अम मैं असनान करने जा रही हूँ ये अंगुठी किसलिए महारानी जी ये तो मैं जानती हूँ कि आपकी जादूई छड़ी है और ये जादूब क्या करेगी तू जानकर अरे नहीं महारानी जी ये मुझे पता तो चल नहीं कि ये अंगुठी किस काम में आती है ये अंगुठी बहुत काम आती है जैसे इस अंगुठी जरिये सरोवर का जल कोई दूसरा छू नहीं सकता ये अंगुठी है तभी छू सकता है अगर कोई अंगुठी बगार छूएगा तो और ये पत्थर का हो जाएगा इसलिए देख दो-दो रखती हूँ पत्थर को हो जाएगा हां उसी में भस्म हो जाएगा और माल लीजिए गलती से कोई जल में कूद गया तो वही तो बिना अंगुठी के कोई कूद गया तो भस्म हो जाएगा जल में समात हो जाएगा तक ठेक वक्त नहीं है मैं इस्नान करने जा रहे हैं शमाल के रखना मैं इस्नान करके जैसे हूं सारी समगरी मुझे मिलना चाहिए उसके बाद फिन मैं फूजा करूगी ठीक ठीक को कि वाम अपनीत मेरा काम और सं कर दिया अराम्स ये तो रही जादूी जिसके द्वार ओम गडाम करती रही को अरी इसके सिवा तो उसके पास कुछ है ही नहीं जब भी देगो ओम फट स्वाहा ओम फट स्वाहा और यह है वो कटार जो अपने आप उड़कर लोगों को खून कर देता है वा और यह रही अंगूठी इसके पहनने से समझ गई महारानी जी ने मुझसे राज छिपा लिया लेकिन उन्होंने तो यह बताए नहीं कि यह अंगूठी पहनने से जो भी सरोवर में कूदेगा उसे मचली नहीं निगलेगी लेकिन महारानी जी आप साइब तुम्हारी जिन्दिकी कर निकलने कर शबाय आचुकर कि यह क्या अंगूठी क्या अंगूठी तो मैं ऐसे मुझसाथिर के हाथ में पहुचा दूगी जो तुम्हें चिन्दिकी से ही सुला देगा मैं चलूँ साइद एक्सिलीटर मेरिया इंतजार कर रहा होगा पता ने कामनी कहां चली गए छोड़ कर अरे में यही पन्हाँ यही पन्हाँ हाँ कामनी हाँ हुआ काम शेली जीगा यह जदे छड़ी है हाँ और ये ये के अंगूठी है हाँ इसमें क्या खुबी है इसमें बहुत खुबी आ है क्या खुबी है इस अंगूठी को पहनने से जो भी स्वरोवर में कुदेगा उसे मचली निगलेगी नहीं और अराम से मचली को निडिक निकाल लाएगा यानि रंगूठी को पहर कर जो सरोवर में कुदेगा उसे मचली छू नहीं सकते हैं और ये है वो खंजल जिससे तुम उस मचली का कदल कर सकते हो लेकिन वो मचली तो कदल करने से क्या मतलब है क्योंकि महाराणी माया देवी की जान सिर्फ उस मचली में है और जब तक वो मचली मरेग नहीं महाराणी माया देवी भबलान है कामनी अब तो मचली जरूर मरेगी उस मचली कमारेगा एक्षिलेटर अब देखेगा एक्षिलेटर का माल लाऊ तुम मारूगे? तुम इसरी पिखर मत करो काम नी? उच्छे तो नहीं लगता कि तुम मार पाओगे ये काम मुझे पर छोड़ो जो एक्सिलेटर जब दुबारा यहां आ सकता है तो क्या नहीं कर सकता अरे महारानी माया तेरा तो पलड़ दूगा साया अब तेरी जिंदगी मात एक्सिलेटर के हाथ में है नमस्कार कामने चलता हूं अब समय दूर नहीं है जिसमें मैं माया नगरी की महारानी बनूगी अब मेरा समय आ चुका है चलती हूं देखती हूं महारानी माया देवी किस तरह तरफ तरफ कर मरती है नजाने एसकेलेटर अभी तक आया ने और मैं उसका इंतजार कर रहा था उसने कहा था हम कामने के पाथ जाएंगे देखता हूं कहां है अरे भाईया दीपत तो कहां गुम रहते हो अपना काम और असान हो गया क्या हुआ यह देखो यह महारानी माया देवी की जदू ही छड़ी है इसमें उसका सारा जादू है और यह उसकी अगूठी है इससे क्या होता है इसको पहरकर अगर शरोवर में कूदोगे तो मचली इसे मचली का कड्ल करोगे जैसे मचिली का काड्यों तो यह उसकी मौत होगी बहुत अच्छा अकास में उड़ते-उड़ते उस शरवर को पता लगाते हैं कि वो शरवर की जगा है और वो मचली कितने गहरे पार रहती है ठीक है इसकेलेटर जले आप घराव बहरिये और हमसाल उड़ते बढ़िये महाने में मुझे बहुत आनन्द आया कितना सीतल जल मेरा तो रोम रोम खिल गया है असनान करते-करते मुझे उस परदेशिक याद आ गई है वो मुझे कम मिलेगा प्यार का है बनाया आदम ने क्यार का है बनाया आदम ने कोई आए मेरा दिल ठाम ने कोई आए मेरा दिल ठाम ने क्यार का है प्यार का है बनाया राम ने कोई आए मेरा दिल ठाम ने कोई आए मेरा दिल ठाम ने हो लगे शामन की जड़ी ऐसे फूलों की लड़ी दिल में धूमा उठ रहा जैसे दम घुट रहा जब ही आए कोई मेरे शाम ने कोई आए मेरा दिल ठाम ने कोई आए मेरा दिल ठाम ने प्यार का है प्यार का है बनाया राम में कोई आए मेरा दिल ठाम ने कर समय हो गया है अरे कामनी ओ कामनी कम बख़त न लाए कहां गया है मेरे पूजा करने का वक्त हो गया है मैं अस्नान करके कम से यहां खड़ी हूं मारानी जी मैं आपकी पूजा के लिए ही पूजा की थाली सजा रही थी मारानी जी हाली सजा रही थी हाँ अच्छा लाबू मेरा समान मेरी समगरी कहां है समान असनान करने के टाइम तुझे अंगूठी छडी कटार दीती वो कहां है नजर नहीं आ रही मारावी जी मैं वो अंगूठी छडी जो सरोवर एक पास सिला है उसी पर रखकर मैं पूजा की थाली लेने चलीगी मैंने तेरे हाथा में दिया था दिले पर रखने क्या दरों थी कहा रखा चली चली याद चली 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 वो सिला उसी सिले पर अरे उस पे तो कहीं नजर नहीं आ रही कहां है जल दी बहुत कहां है मैंने तो वहीं पर रखा हुआ था मैं सच में नहीं जानती कि वहां से कहां चला गया मैं सच मुच नहीं जानती कि वहां से अंगूटी और छड़ी कहां चली गई हो सकता है वो सिला से पीछी गिर गई हो मारानी जी आप चिंता नहीं कीजिएगा आप चलीए मैं ढूरती हूँ चिंता नहीं गरूँ मेरी माया नगरी सूली हो जाएगी उसके बिना मैं अधूनी हो जाई मारानी जी अब वह अंगूठी छड़ी आप मिलने वाली नहीं है और ना जादू कटार आप क्या समझती हैं कि मैं जादूगर हूँ अरे शारा जादूगर तेरा मेरे पास आ गया है अब तो किस बात की जादूगर शिर्प मैं उसे इस्तिमाल नहीं करूँगी क्योंकि जो तुने कानून लगा रखा इस माया नगरी में उस कानून को मैं खत्म कर दूगी जहाँ पर छे कनून नहीं चलेगा और कनून के साथ साथ महारानी माया देवी तू भी नहीं चलेगी क्योंकि आज तेरा अंत होना है और मैं चाहती हूँ कि तेरा अंत हो जाए तेरा अंत होगा जब यहाँ का कनून विट साथ इसकी लेटर है भी है देखो हम सरोरों में आ गए हैं और सबसे पहले हम उस मच्छी को पकरेंगे जिसमें माया की जान है और फिर हम जल बने के बाद हम उस मच्छी को मर देंगे उस मचली को मानने के बाद माया अपने आप से ही खतम हो जाएगी इसलिए कि उसकी जान उस मचली में है ठीक है आप सरूर में कूदी है अगोडी भरकर अगर आपको कोई दिक्कत हो रहे है तो यह खड़ाओ बैकर मैं आपको पता लगाता रहूँगा ठीक है ठीक है जाएगे अरे दोस्त असकी लिए चाल अरे मचली तो मिल नहीं रहाइए अरा थोड़ा कि और तलके इखो अरे जाए बहुत देर से धूँड़ाँ हूँ आर किना लगुग four Spencer ठीक हो एक बार ओर कोशिश कटा हूं तो एक जहा आप पर यह कि मैरी को दोस्त आप अरे मुझे मचली मिल गई है और मैं इसे बाहर ला रहा हूँ बहर जले बाहर निकलाओ किलो क्या हो रहा है लगता है सरोवर में कोई मेरी मचली को पखा लिया अब उस मचली के बगार मैं जिन्दा कैसे रह पाऊंगे मचली मत मारो मुझे दे दो मेरी जान इस मखली में नहीं मार दो मया नहीं जा माया जा आँ माया गए माया तेरा पलण गया साया बहुत जादू था तेरे पास माया वह बहुत जादू था लेकिन आज तेरा कोई जादू काम नहीं किया तेरा जादू तेरे गाव में खुछ गया और अब इस सर्व में कोई मच्ली भी नहीं रहेगी और इस माया नगरी में कोई माया रहेगी कोई माया रहेगी अरे हमसे भून हो गई हमका माफी देखो